आज मैं आप सभी से मात्र तीन चीज़ों से आटे से बनने वाली बहुत ही स्वादिष्ट मिठाई की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। दिवाली आने वाली है और हर घर में तो मिठाई ज़रूर बनती है, तो आप इस आटे की स्वादिष्ट मिठाई को ज़रूर बनाएं। और ऐसे ही अच्छी अच्छी और नई नई रेसिपी पाने के लिए आप मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बगल में दिए गए घंटे को दबाना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए हम लोग यहाँ पे बहुत ही मज़ेदार और टेस्टी आटे से मिठाई बनाना शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए एक कढ़ाई में एक चौथाई कप घी डालेंगे और इसे हल्का सा मेल्ट करेंगे। आप चाहें तो इसके जगह पे रिफाइंड ऑयल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन मिठाई में घी का स्वाद बहुत ही अच्छा आता है तो आप इसे ज़रूर डालें। घी मेल्ट होते ही एक कप गेहूं का आटा डालेंगे। आप इसके जगह पे मैदे का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन गेहूँ का आटे से इसमें बहुत ही सौंधी सौंधी सी खुशबू आती है। अभी इसे मैं लगातार चम्मच से दबाते हुए कुछ इस तरह से लो फ्लेम पे भूनना शुरू करूंगी। इस समय आप देख सकते हैं आटे में बहुत सारी गुठलियां आना शुरू हो चुकी है, तो इसलिए हम लोग चम्मच को कुछ इस तरह से दबाते हुए चलाएंगे ताकि आटे में से गुठलियां खत्म भी हो जाए और अच्छी तरह आटा भुन भी जाए। अगर आप भी चाहते हैं कि मेरी तरह बिल्कुल परफेक्ट और स्वादिष्ट मिठाई बनाकर तैयार करें तो आप वीडियो को आखिरी तक देखें और एक भी स्टेप को मिस ना करें। यहाँ पे मैं लगातार चम्मच को चलाते हुए भून रही हूँ, तो आप देख सकते हैं इसमें से गुठलियाँ खत्म होना शुरू हो गया है। ऐसे ही आप भी करें। इस तरह से जब हम लोगों का मिठाई बनके तैयार होगा तो उसमें बहुत ही अच्छा टेक्सचर आएगा। एक चीज का यहाँ पे और ध्यान दें, इसे हाई फ्लेम पे ना भूने, ये धीमे धीमे आंच पे बहुत ही अच्छी तरह से भून जाता है और इसका कलर भी चेंज ज्यादा नहीं होता है। इसे मैं छह से सात मिनट से भून रही हूँ। अब ये भून चुका है, इसमें से सौंधी सौंधी सी खुशबू आने लगी है, इसका कलर भी बहुत ही अच्छा आया है। तो अब इसके फ्लेम को ऑफ करके इसे निकाल लेंगे। ध्यान रखें इसका कलर ज़्यादा डार्क ना करें, नहीं तो मिठाई का कलर अच्छा नहीं आएगा। इतना कलर बिल्कुल परफेक्ट है। अब इसे हम लोग एक साइड में रखेंगे और चलते हैं इसके लिए चाशनी बनाने के लिए। चाशनी बनाने के लिए मैं यहाँ पे उसी कढ़ाई को क्लीन करके इस्तेमाल करूंगी। अब इसमें एक कप चीनी डालेंगे, इसी के साथ साथ डालेंगे आधा कप पानी और दो छोटी इलायची को खोलकर डालेंगे। इलायची से इसमें स्वाद बहुत ही अच्छा आता है, तो आप इसे ज़रूर डालें। अगर आपको कोई और फ्लेवर पसंद है तो आप उसे डाल सकते हैं। सबको अच्छी तरह से हम लोग मिक्स कर लेंगे। अब इसके फ्लेम को ऑन कर देंगे और इसे लगातार चलाते हुए इसकी चाशनी तैयार करेंगे। इसे मैं लगातार चला रही हूँ ताकि चीनी बहुत ही जल्दी से पिघल जाए और चाशनी जल्दी बनके तैयार हो जाए। यहाँ पे चीनी पिघल चुका है लेकिन चाशनी में उबाल नहीं आया है, तो इसे हम लोग उबलने देते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पे चाशनी में उबाल आना शुरू हो चुका है। इसे चलाते हुए अभी हम लोग और पकाएंगे। चाशनी को मैं चार से पाँच मिनट से हाई फ्लेम पे पका रही हूँ। अब चाशनी में झाग आना शुरू हो चुका है। इसे अब हम लोग चेक कर लेंगे। इसके लिए हम लोग सबसे पहले इसके फ्लेम को ऑफ कर देंगे ताकि हम लोगों की चाशनी ज़्यादा ओवर कुक ना हो। और जो इसमें चम्मच में लगा हुआ चाशनी है इसे अपने थंब और उंगलियों के बीच में लेंगे और इसे कुछ इस तरह से चेक करेंगे तो एक छोटी सी तार बनेगी। आप देख सकते हैं यहाँ पे हम लोगों की उंगलियों के बीच में एक छोटी सी तार बन रही है, यानी कि हम लोगों की चाशनी बिल्कुल परफेक्ट बनी है। अब हम लोग इसमें के जो भी इलायची डाले थे वो निकाल लेंगे, नहीं तो मिठाई में बीच बीच में पड़ेगा तो अच्छा नहीं लगेगा। अब हम लोग इसमें फटाफट से तीन से चार बूंद हरा कलर डालेंगे, एक छोटी चम्मच रोज वाटर डालेंगे, सबको अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। आप चाहें तो कलर की जगह कोई और कलर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, या फिर रोज वाटर आपको पसंद नहीं है तो कोई और फ्लेवर डाल लें। अगर आपके पास दोनों में से कोई नहीं है तो ये दोनों बिल्कुल ऑप्शनल है, ऐसे भी मिठाई बहुत ही मज़ेदार बनेगी। यहाँ पे कलर अच्छी तरह से मिक्स हो चुका है। अब हम लोग इसमें भुना हुआ आटा डाल देंगे और इसे चम्मच से दबाते हुए हम लोग चलाएंगे ताकि इसमें कोई भी गुठलियाँ ना पड़े। ध्यान रहे जब भी आप चाशनी बना ले उसके बाद ये सारी प्रोसेस थोड़ा जल्दी जल्दी करें, नहीं तो चाशनी ठंडी हो जाएगी और मिठाई अच्छी नहीं बनेगी। मैं अभी तक इसके फ्लेम को ऑन नहीं की हूँ, पहले इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लूँगी, उसके बाद ऑन करूँगी। ध्यान रखें इसे अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद ही इसके फ्लेम को ऑन करें, नहीं तो हम लोगों की मिठाई ख़राब हो सकती है और मिठाई बाद में हार्ड भी हो जाएगी। यहाँ पे आटे को मैं बिल्कुल अच्छी तरह से चाशनी में मिक्स कर चुकी हूँ। अब हम लोग इसमें तीन से चार बड़े चम्मच मिल्क पाउडर डालेंगे और इसे भी अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। मिल्क पाउडर भी यहाँ पे बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आपके पास है तो डालें, नहीं तो कोई बात नहीं है। मैं आप सभी को फिर से एक बार बता दे रही हूँ कि मैंने अभी तक इसके फ्लेम को ऑन नहीं किया है। इसे पहले अच्छी तरह से हम लोग मिक्स करेंगे, उसके बाद ऑन करेंगे, नहीं तो हम लोगों की मिठाई ख़राब होने का डर रहेगा। और जब भी हम लोगों की चाशनी बन जाएगी तो हम लोग ये सारे काम को जल्दी जल्दी करेंगे। यहाँ पे मैं आप लोगों को स्टेप बाय स्टेप दिखा रही हूँ, इस वजह से थोड़ा सा लेट हो रहा है, नहीं तो मैं फटाफट से डालती और मिक्स करके फटाफट से मिठाई बनाकर तैयार कर लेती। आप देख सकते हैं ये बिल्कुल अच्छी तरह से मिक्स हो चुका है। अब हम लोग इसके फ्लेम को ऑन करेंगे और इसे लो कर देंगे। अब इसे लगातार चलाते हुए हम लोग पकाना शुरू करेंगे। आप सभी ने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो फटाफट से वीडियो को लाइक कर दें। अगर आप सभी को और भी मिठाई की रेसिपी देखनी है तो आप मेरे चैनल पर जाकर देख सकते हैं, मैं पहले से अपलोड कर चुकी हूँ। इसे मैं तीन से चार मिनट से पका रही हूँ। अब ये कढ़ाई को भी छोड़ने लगा है। ध्यान रखें इसे ज़्यादा ना पकाएं, नहीं तो मिठाई हार्ड हो सकती है। तो चलिए अब हम लोग इसके फ्लेम को जल्दी से बंद कर देते हैं और इसे हम लोग चलाते हुए दो से तीन मिनट तक ऐसे ही ठंडा कर लेंगे। इस स्टेप को आप ज़रूर करें, इस तरह मिठाई सेट करने में आसानी होगी। जैसे जैसे ये ठंडा होगा ये और भी ठीक होते जाएगा। तीन मिनट से इसे मैं ठंडा कर रही हूँ। अब ये बिल्कुल अच्छी तरह से ठंडा हो चुका है। तो चलिए अब हम लोग इसे फटाफट से सेट करेंगे। इसके लिए मैं यहाँ पे एक प्लास्टिक सीट ली हूँ और इसके ऊपर हम लोग हल्का सा घी लगा देंगे। आप यहाँ पे कोई भी प्लास्टिक सीट का इस्तेमाल कर सकते हैं। अब इसके ऊपर जो मिठाई बनाकर रखी है उसे डालेंगे और इसे चम्मच से कुछ इस तरह से दबाकर फैला देंगे। अब इसके ऊपर हल्का सा घी लगाएंगे। इसे लगाने से मिठाई में ऊपर से शाइनिंग आती है, तो आप इस स्टेप को ज़रूर करें। इस तरह से दिखने में बहुत ही अच्छी मिठाई दिखेगी। इसके बाद दूसरे साइड से प्लास्टिक को कुछ इस तरह से कवर कर देंगे और आप चाहें तो हाथ से या फिर बेलन से इसे फ्लैट कर लें, जितनी मोटी आपको मिठाई बनानी है। यहाँ पे मैं फ्लैट कर चुकी हूँ। इसे हम लोग सात से आठ मिनट के लिए ठंडा करेंगे पंखे के नीचे। सात मिनट बाद आप देख सकते हैं ये बिल्कुल अच्छी तरह से सेट हो चुका है। अभी इसमें बिल्कुल हल्का हल्का सा गर्माहट है। इसी वक्त हम लोग इसे कट करेंगे। तो मैं आपको साइड का काट कर दिखाती हूँ इसका कितना थिकनेस है और इसका टेक्सचर कितना अच्छा आया है। तो है ना ये बिल्कुल मज़ेदार मिठाई। अभी इसे मैं बहुत ही सुंदर सा शेप दूंगी। इसके लिए एक शेप कटर लेंगे और मिठाई को काटना शुरू करेंगे। आप देख सकते हैं कितना अच्छे से मिठाई कट रहा है और निकल कर बाहर भी आ रहा है। जब ये मिठाई आप बनाएंगे तो आपको यकीन नहीं होगा कि आपने इसे आटे से बनाया है। इसका टेस्ट बहुत ही मज़ेदार होता है। आप इसे किसी भी शेप में काट सकते हैं। एक मैं आपको पानी के बोतल के ढक्कन से भी काट कर दिखाती हूँ। इससे भी बहुत ही आसानी से ये कट कर निकल रहा है। इसी तरह से हम लोग सारे मिठाई को काट कर तैयार कर लेंगे और ये बचा हुआ मिठाई का जो कटिंग है ऐसे ही बच्चों को दे दें। अगर आप इसे स्क्वायर शेप में कट करेंगे तो इसमें का कोई भी वेस्ट पार्ट नहीं निकलेगा। अब हम लोग इसे थोड़ा और भी डेकोरेट कर लेते हैं। तो इसके ऊपर मैं चेरी लगाऊंगी। तो लीजिए यहाँ पे बहुत ही स्वादिष्ट और टेस्टी आटे से मिठाई बनके तैयार हो चुका है। इसे मैं सर्व कर लूंगी। इसे देखकर कोई यकीन नहीं करेगा कि ये मैं आटे से बनाई हूँ। इसे बनाना बहुत ही आसान है। ये बहुत ही कम पैसों में बनकर तैयार हो जाता है और इसमें जो भी सामान लगा है बहुत ही आसानी से हर किचन में मिल जाता है। एक मैं आपको पास से तोड़कर दिखाती हूँ कि मिठाई कितनी अच्छी बनी है। इसका टेस्ट और टेक्सचर बहुत ही मज़ेदार है। तो आप भी इसे एक बार ज़रूर मेरे तरीके से ट्राई करें। इसे खाते ही मुंह में ये घुल जाता है। तो आप भी इस दीपावली पे इसे बनाएं और इंजॉय करें और कमेंट करके ज़रूर बताएं कि ये रेसिपी आप सभी को कैसी लगी। तो चलिए, अगर अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो फटाफट से लाइक कर दें, ज़्यादा से ज़्यादा इसे शेयर करें और जाते-जाते मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए thanks for watching, bye bye.